दोस्तों आज किस वीडियो में आपके सबसे जादा पूछे गए एक सवाल का मैं जवाब देने वाला हूँ जिसमें मेरे पास बहुत सारे लोग पड़े ये कमेंट करते हैं कि क्या अगर मैं मोनो पर्क बाइफिशल पैनल के साथ जाता हूँ तो वो वाला पैनल हमार है जब वैदर खराप होता है मतलब जब बादल होते हैं उस कंडिशन में काँ करता है या नहीं करता सर्दियों में ये हमारी बैटरी को चार्ज करने के लिए कैपबल होता है या नहीं होता तो आज इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे पॉइंट बताने वाला हूँ जिसमें कहीं ना कहीं आपको चीजों को ओवर बता दिया जाता है क्योंकि आगर आप एक मोनो पर्क बाइफिशल पैनल की कीमत देखेंगे तो करीब 40-45,000 रुपा बैठती है पहीं अगर आपको एक किलोवाट का मोनो पर्क बाइफिशल पैनल परचेज करना है तो आपको करीब 40-45,000 रुपा के पीच पड़ेगा और इस पंदा हजार का जो डिफरेंस क्रियेट किया जाता है उसके बीच इसमें कुछ ऐसे मित डाल दिये जाते हैं जिसकी वज़े से एक कस्टमर जिसे नहीं पता होता सोलर के बारे में वो इन बातों में आ जाता है और वो मोनो पर्क बाइफिशल पैनल के तरफ चला जाता है यह नहीं बोलता है यह टेकनॉलजी नहीं सही है पर जो acceptations है वो कहीं न कहीं ओपर हो जाती है तो अगर आप अपने लिए एक monopark bifacial panel का solar pack या solar system लगाने वाले हैं तो क्या reality है इस pack की और आपको per kilowatt के हिसाब से 45,000 रुपए देने चाहिए या नहीं देने चाहिए आज इस वीडियो में यही पूरा detail के साथ discuss करेंगे जिससे आपको जो हर एक point है वो clear हो सके क्योंकि आप जो लोग मुझे follow करते हैं वो सभी जानते हैं कि मैं अपने वीडियो के माध्यम से सिर्फ आपको truth बताने की कोसेश करता हूँ और इस वीडियो में किसी कंपनी के बारे में डिसक्स करने वाला मैं डिसक्स करने वाला हूँ टेकनोलजी के उपर क्योंकि पी टाइप हो गया एन टाइप हो गया इनके उपर कुछ जादा ही चीज़ें बताई जाती हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हम लोग अपने दोस्तों के साथ सेर करेंगा जो इस सोच में लगाने वाले हैं कि वह सोलर पैनल उनका जबर जस्त काम करने वाला है तो चलिए सब्सक्राइब करते हैं इस वीडियो की हेलो व्लकम बैक अगेन मैं मैं सूर्यांस और वाचिंग टेकाई सूर्यां सोलर यूडियोग मोनोपर्क बाइफेसियल पैनल का जो प्राइस हो आपको चालिस से पैंतालेस हजार रुपा परता है वहीं अगर हम लोग अपनी पुरानी टेकनोलोची की बात करें जिसमें आपका पॉलिक स्लाइन पैनल आता है इसका प्राइज आपको परता है 28 से 30 जार रुपा या 27 ज पर इन समय जो सबसे महेंगा पैनल होता है वह होता है मुनोपर्क वाइफिस्यल इसके ऊपर जो दावे किये जाते हैं उनके बारे में एक एक करके बात करते हैं तो यह व्यों इंफॉर्मेट्व है तो कंप्लीट देखेगा जिससे आपको कंप्लीट जानकारी हो सके और द सेटिसपाइड करने वाला नहीं है या वाग कई बादल के मौशम में परसाद के मौशम में और सर्दियों में यह पैनल इतना जबरजस्त काम करता है या नहीं करता है इसको समझने पहले हम लोग एक एक टेकनोलोजी के बारे में समझते हुए चलते हैं दोस्तों अगर दे टेकनोलोजी आपकी कुछ ना कुछ जो पावर आउटपुट है वो आपको देती रहती हैं तो ऐसी कंडिशन में अगर यह बोला जाए कि यह पैनल काम करते हैं या नहीं करते हैं तो इसका एक सीधा सा उत्तर है कि कोई भी अभी तक ऐसी सोलर टेकनोलोजी नहीं बनी है ज कंडिशन में भी आपको अच्छा परफॉर्ण करके दे अच्छे का मतलब यह है कि अगर आपने एक सो पचात पचास से इसकी दो बैटरी या सिंगल बैटरी लगा कर रखी है तो बादर के मौसम में वो बैटरी आपकी साम तक फुल जार्ज हो सके तो अगर ऐसी एक्सेप पड़ेगी डायरेक्टली अब तक आपको वो प्रोड़क्टिविटी नहीं मिले कि जितनी आपको मिलनी चाहिए तो पहला तो यह में एक्टम क्लियर कट हो गया कि यह कहना तहीं रहेगा कि बादलों के मौसम पर सोलर पैनल काम करता है इसमें किसी भी प्रकार की कोई दोर नहीं है पर एक अच्छी आउटपुट के साथ काम करता है तो यह बिल्कुल गलत बात है अच्छी आउटपुट के साथ काम नहीं करता है और इसके बात कई लोगों के सवाल भी रात में भी इनर्जी बनाने वाले सोलर पैनल बन चुके हैं तो दोस्तों अभी उन सोलर पै है पहला मित क्लियर हो गया होगा अगर इसके बाद भी आपका कोई सवाल है तो डेफिनेटली पुछेगा मैं आपको उस चीज का उत्रा जरूर दूँगा दूसरा एक सबसे बड़ा मित जो हमारी सबसे लेटेस्ट टेकनोलोजी है यह हमें बहुत अच्छा निगाल कर देती सबसे पहले चीज अगर आपको आउटपुट ज्यादा देखने को मिलता है एक पैनल पे तो एक चीज जरूर ध्यान रखनी है कि उस पैनल का जो वाट है क्योंकि अगर हम लोग पॉली पैनल की बात करें को 335 वाट तक का ही बड़ा से बड़ा पैनल मिलेगा इसका आउप लोग जो रिजर्ट का कल्कुलेशन निकालते हैं उसमें आपको बहुत ज़्यादा डिफ्रेंस देखने को नहीं मिलेगा और पैनल के साथ एक सबसे बड़ी खराबी भी होती है कि आप इस पैनल को जब इस्टेबलिस करेंगे इसको इंस्टॉल करेंगे तो उस वक्त आप प्रसेंट मतलब रेट पड़ी है इन डाट कंडिशन वो रिफ्लेक्ट होगी तो जब वापस जाएगी तो उस कंडिशन में वो दोनों साइट से इनर्जी को जनरेट करेंगा पर ऐसा जो पॉसिबिल्टी है वो बीस से पच्छेस परसेंट तक होती है इससे जादा नहीं ह होती है तो यह एक्सेप्टेशन रखना कि आप अगर एक बाइफिस्यल लगाते हैं तो आपको साथ आठ यूनिट पर गिलोवाट की जनरेशन मिल जाएगी तो यह एक सबसे बड़ा मित होने वाला है आपको पॉलिक स्वाइंट पैला जब अच्छी संवाना कंडिशन करता है अगर इससे ज्यादा टंप्रेचर बढ़ता है तो पॉइंट फूर के हिसाब सी डिग्रेशन करता है मतलब जितनी ज्यादा घर्मी होती जाएगी उतना ही आपका सोलर पैनल काम करना कम करतेगा और सबसे अच्छा का सोलर पैनल की बात करें तो अगर आप यूपी बिहार जैसे ज्यां बिलाओं करते है जहाँ पर पानी वर्षा और उसके बाद फिर से संलाइट निकल आई फिर पानी बर्षा ऐसी गमने क्या होता है जो पैनल का टंपरेचर वह बैलेंस में बना रहता है और जैसे बादल गए फिर सोलर की जनरेशन है आपको ज्यादा द जाती है तो एक चीज़ बिल्गुल क्लियर कट है कि आप कोई भी टेक्नालोजी का पैनल लगा लिजेगा आपको 7-8 यूनिट तक की जबर्जस जनरेशन नहीं मिलेगी आपको जनरेशन मिलेगी मैक्स तु मैक्स चै यूनिट पर डेखी और यही तेम जनरेशन आपको हाफ्कड पैनल के साथ मिल जाएगी तो आप 38 रुपए पर वाट का सोलर पंडल लगा कर छहे यूनिट की जनरेशन लेना चाहते हैं या पैंटालीस या सैतालीस रुपए पर जबर्चस्त काम करते हैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर आप यह सोच के पैनल लेने जाने वाले हैं तो भी मैं रिखमेंट करूँगा कि आप ऐसा सोच के पैनल लेने मत चाहिएगा जबर्चस्त के बारे में तीसा सबसे बड़ा मित है कि जितनी जादा धूप निकलेगी आपके सोलर पैनल उतनी जादा प्रोडक्टिविटी बना कर देंगे तो दोस्तों यह भी चीज एक काफी बड़ा मित है सोलर पैनल की जो सबसे हायर आपकी जो आउपट होता है वह सबसे अच्छी आउटपुट देते हैं तो मई जून की सबसे जबर्जस्त गरनिया पड़ती है ऐसी कंडिशन में जो धूप तेज हो जाती है सोलर पैनल हो जाते हैं तो एक टाइम आता है कि एक दो बजे के बाद आपकी सोलर पैनल का जो आउटपुट होता है वह आउट इसने सोलर पैनल आपको प्रोडिक्टिविटी देंगे तो इस मित को भी आप अपने दिमाग से बिल्कुल ही निकाल दीजिएगा अब बात करते हैं चौथे और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि सिर्फ सोलर पैनल ही इंपॉर्टेंट नहीं होता है इनर्जी जनरे अगर वह कम होता है पर वह अगर आप चोटा सिस्टम लगवा रहा है एक किलोवाट का दो किलोवाट तक का तो आप इनकी तरफ जा सकते हैं क्योंकि अगर हम लोग इनका परसेंटेज के हिसाब से कल्कुलेशन निकालेंगे तो कुछ खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलत अगर आपका एक MPPT कंट्रोलर लगा हुआ है तो ऐसी कंडिशन में आपका वह इंवर्टर का जो कंट्रोलर होगा वह बड़ा एक रोल प्ले करने वाला है अगर आप इसी अच्छे टेक्नोलजी के तरफ जा रहे हैं और मैं हमेशा अपने कस्टमर्स को यह रिकमन करता हूँ और कोसिस करता हूँ कि अगर वह पॉली पैनल नहीं ले रहे हैं तो वह हाफ कट पैनल की तरफ ही जाएं क्योंकि वह पैनल सस्ता भी पड़ता है और उस था आउटपुट भी अच्छा होता है अगर आप एक हाफ कट पैनल के साथ पीडेवलों टाइप क्या कंट्रोलर लगाएंगे तो आपको आउटपुट डिफिनेटली कम मिलेगा और अगर आप अहीं MPPT लगाएंगे तो आपको आउटपुट डिफिनेटली अच्छा ही मिलने वाला है तो ऐसे कुछ मित हैं जो आपको शोलर पैनल खरीदते टाइं इनको पहले से क्लियर कर लेना चाहिए इसके बाद भी अगर आपको कोई भी सोलर पैनल से सवाल है सोलर टेक्नॉलजी से सवाल है इन्वेटर से सवाल है तो आप फ्रीली माइंड होकर मेज़े से पहुंच सकते हैं रिएल और ऑथेंट जो लोग सोलर पैनल भविश्व में लगवाने जा रहे हैं या लगवाने वाले हैं उनके लिए यह काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और का वीडियो शाबित होने वाला है तो इसी के साथ करते हैं आज किसी वीडियो को शमाप्त मिलते हैं एक वीडियो में किसी नई हैंगे